CONNECTING FEED में आपका फिर से स्वागत है। आज मैं आपको एक थ्रिलर फिल्म के बारे में बताऊंगा जो समुद्र के नीचे अपने निवास स्थान पर आक्रमण करने के बाद जीव के क्रोध पर आधारित है। फिल्म की कहानी उत्तरी सागर में शुरू होती है, जहां किनलोच ब्रावो तेल रिग के क्रू मेहनत के बाद घर जाने के लिए तैयार है। लेकिन रिग मैनेजर मैग्नस को कंपनी से बुरी खबर की जानकारी मिलती है कि हेलीकॉप्टर नॉर्थ किल्सको प्लेटफॉर्म की मदद करने के लिए डाइवर्ट हो गए हैं और उन्हें चालक दल को कब लेने जाना होगा इसकी जानकारी नहीं है। मैग्नस और इन्फॉर्मेशन जानना चाहता है, लेकिन फोन अचानक काम करना बंद कर देता है। फिर पता चलता है कि पूरी बिल्डिंग का कम्युनिकेशन बंद हो गया है। अपनी पत्नी से बात करते करते कैट्स की कॉल कट जाती है और फुलमर मेन रेडियो को भी ठीक नहीं कर पाता है। मैग्नस ने एक मीटिंग बुलाई और घोषणा की कि उन्हें घर जाने के लिए कुछ समय इंतजार करना होगा। ये न्यूज क्रू को परेशान देती ही है, विशेष रूप से लास को। अचानक पूरी इमारत में बिजली चली जाती है और फुलमर को पता चलता है कि सभी जनरेटर काम करना बंद कर रहे हैं। बैटरी बैकअप अभी के लिए चीजों को चला रहा है और प्रोडक्शन मॉड्यूल अपना दबाव बनाए हुए है, लेकिन अगर यह बढ़ता है तो यह उन सभी को मार सकता है। फुलमर स्टैंड बाय वेसल के संपर्क में आने की कोशिश करता है, लेकिन रेडियो अभी भी काम नहीं कर रहा है। पूरा रिग हिलना शुरू हो जाता है और प्रोडक्शन मॉड्यूल नियंत्रण से बाहर हो जाता है और आग पकड़ने लगता है। रोज, जो कंपनी को रिप्रेजेंट करती है, वह इसे अभी बंद नहीं करना चाहती है क्योंकि वे अभी अपने प्रोडक्शन टारगेट से काफी पीछे है, लेकिन मैग्नस अपने आदमियों की जान बचाने के लिए मॉड्यूल को बंद करने का आदेश देता है। उसी समय पूरा रिग फिर से हिलने लगता है। सभी लोग शॉक हो जाते हैं जब वे देखते हैं पूरी बिल्डिंग को बहुत घने और तेज कोहरे ने घेर लिया है। कुछ ही देर में फुलमर पावर वापस लाने में कामयाब होता है, लेकिन कम्युनिकेशन सिस्टम अभी भी बंद है और इस मौसम में हेलीकॉप्टर आने का कोई रास्ता नहीं है। एल्वन आश्चर्य करता है कि क्या उन्होंने बहुत अधिक ड्रिल तो नहीं कर दिए जिसकी वजह से एक भूकंपीय घटना हो सकती है, लेकिन रोज एक वैज्ञानिक है और उसे विश्वास दिलती है कि यह इस तरह से काम नहीं करता है। मैग्नस कहता है कि कम्युनिकेशंस को ठीक करना बहुत इंपॉर्टेंट, इसलिए वह फुलमर और बास को जांच के लिए रेडियो टावर पर भेजता है। जब वे ऊपर पहुंचते हैं तो फुलमर मशीन की जांच करना शुरू कर देता है, लेकिन वह अपना आपा खो देता है जब बाज उस पर टीम को धोखा देने का आरोप लगाता है, रोज के साथ संबंध बनाने के लिए क्योंकि वो कंपनी की साइड है, टीम की नहीं। बाज जल्दी से माफी मांगता है और फिर फुलमर उसे जाने देता है, तो वह कुछ लेने के लिए आगे बढ़ता है और फर्श पर एक डेड सीगल पाता है। मैग्नस और लास्ट टावर के बेस पर प्रतीक्षा कर रहे हैं जब अचानक उन्होंने बाज को गिरते हुए देखा। कैट और रोज एक मेडिकल किट के साथ घटनास्थल पर जाते हैं जब तक फुलमर भी नीचे आता है, ये समझाते हुए कि वह नहीं जानता कि क्या हुआ क्योंकि बाज ठीक उसके पीछे था। लास को उसकी कहानी पर भरोसा नहीं है क्योंकि उसने नोटिस किया कि बाज का हॉर्नेस खुला हुआ था। कैट बाज को मेडिकल बे में ले जाती है और उसे स्टेबलाइज करती है, लेकिन सर्जरी रूम के बिना वह और कुछ नहीं कर सकती। लाज अपना सब्र खोने लगता है क्योंकि कोई रास्ता नहीं है कि हेलीकॉप्टर समय पर आ पाए। रोज मैग्नस को कंप्यूटर पर यह दिखती है कि पाइपलाइनों में कोई दबाव नहीं है, जिसका मतलब है कि क्षेत्र में सभी रिग्स में सेम प्रॉब्लम हो रही है। कुछ समय बाद बाज जाग जाता है और उसको विजन्स दिखाई देते हैं, समुद्र के नीचे चीजों में बहुत हलचल हो रही है। लाज मैग्नस के ऑफिस में जाता है, उसे सब कुछ के लिए दोष देने लगता है, लेकिन मैग्नस उसकी शिकायतों को इग्नोर करता है और वहां से चला जाता है। ये लाज को मैग्नस के डेस्क के चारों ओर ताक झांक करने का मौका देता है और उसे कंपनी का एक निजी मेमो मिला जो उसे क्रोधित करता है। वह सभी को हेलीडेक पर इकट्ठा करता है ताकि उन्हें सूचित कर सके कि मैनेजमेंट शुरू से ही उनसे झूठ बोल रहा है। मैग्नस भी आता है और देखता है कि लाज के पास मेमो है, इसलिए उसे यह स्वीकार करना होगा कि कंपनी पूरे क्षेत्र का ऑयल निकाल रही है और हर कोई जल्द ही अपनी नौकरी खो देगा। अचानक उन पर कुछ गिरने लगता है, ये राख है, हालांकि वह ज्वालामुखी के पास भी नहीं है। बाज हेलीडेक पर आता है और बेहोश होने से पहले कहता है कि बहुत देर हो चुकी है, ये पहले ही शुरू हो चुका है।
बाद में बाज इन्फर्मरी में जागता है और बताता है कि उसे हेलिडेक की घटना के बारे में कुछ याद नहीं है। टॉवर पर उसने कोहरे में कुछ देखा और उसके सिर में, में कुछ शोर सुनाई देता है। जब कैट उसका ब्लड लेने की कोशिश करती है तो बाज हिंसक प्रतिक्रिया करता है और उसकी चेतावनियों को न सुनने के लिए उन पर चिल्लाता है क्योंकि वहां एक बड़ी लहर आने वाली है। जब कैट उसे सुलाने में कामयाब हो जाती है तो वह रोज को समझाती है कि बाज के घाव किसी तरह जल्दी से अपने आप ठीक हो रहे हैं। उनके वह से चले जाने के बाद बाज जाग जाता है और जब वह अपनी चोटों की जांच करता है तो वह देखता है कि कुछ ग्लोइंग स्पॉज उन्हें बंद करने का काम कर रहे हैं। रेक रूम में क्रू खिड़की से कुछ रोशनी देखते हैं। ये स्टैंड बाय वेसल से है जो कम्युनिकेट करने की कोशिश कर रहा है लेकिन गलत दिशा में भी जा रहा है और उन्हें पता चलता है कि वेसल मदद मांग रहा है। मैग्नस फुलमर को आदेश देता है कि वे डेक लाइट्स का उपयोग करके उनसे पता करें कि वे क्या जानते हैं। फिर वह कुक मर्च से मिलने जाता है ताकि वह अपने राशन को जमा करने के लिए कह सके। लास पागल होने लगा है क्योंकि वह अपने कमरे में बंद था और ईस्ट दरवाजे की रखवाली कर रहा था। इन्फर्मरी में बास फिर से उठता है, देखता है कि उसकी अधिकांश चोटें ठीक हो गई हैं और तभी उसे रिग के नष्ट होने का दृश्य दिखाई देने लगता है। फिर वह अपने कमरे में जाता है और कपड़े पहनते समय वह दर्द से कराहने लगता है क्योंकि उसका सोने का दांत उसके मुंह से बाहर निकल जाता है। रोज कुछ राख को इकट्ठा करती है जांच करने के लिए और सभी को अंदर रहने का आदेश देती है। फुलमर ने उसे और मैग्नस को सूचित किया कि वेसल के पास ज्यादा जानकारी नहीं है, उनके पास कम्युनिकेशंस भी नहीं है, इसलिए यदि वे सुबह तक प्रतीक्षा करते हैं तो वे उन्हें गाइड करने के लिए रोशनी का उपयोग नहीं कर पाएंगे और नाव दुर्घटनाग्रस्त हो सकती है। यदि वे जहाज खाली कर देते हैं तो यह अभी करना चाहिए, लेकिन रोज ऐसा नहीं करना चाहती क्योंकि यह उन्हें कॉन्ट्रैक्ट तोड़ने के लिए कानूनी मुसीबत में डाल सकता है। लेकिन मैग्नस की प्राथमिकता सभी की सुरक्षा है और वह फुलमर को जहाज को धीरे धीरे गाइड करने के लिए रोशनी रखने के लिए कहता है। एल्विन लेक की शिफ्ट संभालने के लिए बाहर जाता है और देखता है कि बाज खिड़की पर अजीबोगरीब सर्कल्स बना रहा है। जब वह उसे देखता है, बाज बताता है कि उसका सिर शोर से भरा है और उसे दुर्घटना से नहीं बचना चाहिए था। कमरे में रोशनी झिलमिलाने लगती है और तभी बाज को एक और अजीब दृश्य दिखाई देता है। फिर वो वहां से भाग जाता है। लाश खिड़की से बाहर निकलने के लिए इसे दीवार से हटाने में सफल होता है। लेक नशे में धुत होने के लिए रबिंग अल्कोहल को चुराने इन्फर्मरी में घुस जाता है, फिर शॉवर लेने की कोशिश करता है। उस क्षण उसका शरीर चारों तरफ से दर्द करने लगता है और लेक खून की उल्टी फेंकता है। उसके टैटू की इंक उसकी स्किन से निकलने लगती है। जब तक हैदर उसे देखती है तब तक वह मर चुका होता है। जब कैट उसकी जांच करने आती है तो वह नहीं बता पाती कि उसे किसने मारा, लेकिन जब डेनलिन बाज के दांत को लेके दिखाता है तो उसे यकीन है कि कोई चीज उनके शरीर से इनऑर्गेनिक मटेरियल को बाहर धकेल रही है। कंट्रोल रूम में फुलमर ने पुल पर एक रोशनी देखी जो कि वेसल से नहीं आ रही है। वह और अविन इसे देखने के लिए बाहर जाते हैं, लेकिन लाज उन्हें देखता है। वह दरवाजे के माध्यम से बिल्डिंग के अंदर वापस आ जाता है और दरवाजा बंद कर देता है। रास्ते में हैदर से टकराता है। फुलमर और अविन नावों की जांच करते हैं कि कोई भागने की कोशिश तो नहीं कर रहा है। इस दौरान फुलमर गलती से अपना हाथ घायल कर लेता है। उसी समय राख रहस्यमय तरीके से गिरना बंद हो जाती है। लाज कंट्रोल रूम में जाता है और रोशनी के साथ सोर्स को संकेत देना शुरू कर देता है, जिससे जहाज पूरी स्पीड से चलने लगता है। एल्विन और फुलमर मैसेज देखते हैं और वापस अंदर जाने की कोशिश करते हैं, लेकिन दरवाजा बंद है, इसलिए एल्विन दूसरे एंट्रेंस की तलाश में जाता है जबकि फुलमर चिल्लाता रहता है। हैदर उसे सुनती है और मैग्नस को दरवाजा खोलने में मदद करने के लिए बुलाती है। फुलमर उन्हें लाश के बारे में बताता है और वे उसे रोकने के लिए दौड़ते हैं। लगभग एक फिस्टफाइट शुरू हो गई थी। तभी मैग्नस ने पहले मैसेज को सही करने पर ध्यान देने के लिए कहा। अविन फ्लिकरिंग हो रही रोशनी को फॉलो कर रहा है जो उसे बाज तक ले जाती है, जो वापस आने से इनकार कर देता है क्योंकि उसे पानी में जीवन को देखने की जरूरत है जिसने ये सब शुरू किया। लेकिन बाज अविन को पकड़ लेता है और फिर उसके मुंह से पानी निकलने लगता है। डेनलिन नाव के बदलते रास्ते के कारण आने वाली लहर के बारे में उन्हें चेतावनी देने के लिए आता है, इसलिए बाज अविन को गिरा देता है और भाग जाता है।
डेनलिन आविन के शरीर को पानी से खींचकर बाहर लाता है और मैग्नस सीपीआर की मदद के लिए आता है, लेकिन तब तक बहुत देर हो चुकी होती है। रोज राख का अध्ययन करना जारी रखती है और जब वह उस पर थोड़ा सा खून गिराती है तो वह पुष्टि करती है कि उसमें जीवित जीव है। वह मैग्नस को देखने जाती है, जो उसे सूचना देता है कि वेसल पहले दूसरे रिग की मदद के लिए जा रहा है। रोज उसे और कैट को अपने ऑफिस में यह समझाने के लिए लाती है कि राख में कुछ प्रकार के पैरासिटिक स्पॉर्स हैं जो होस्ट की तलाश में है और यह उनके घावों की जल्दी से ठीक करता है क्योंकि यह एक स्वस्थ शरीर चाहता है। उन्हें राख के लंबे संपर्क से बचना होगा और खुले घाव वाले लोगों पर नजर रखनी होगी। मैग्नस ने रोज को पूरे क्रू से ब्लड सैंपल्स लेने के लिए बुलाया ताकि उनकी तुलना बाज के सैंपल से की जा सके। इस हॉल में हैदर ने नोटिस किया कि कोहरा आखिरकार दूर जा रहा है और नेबरिंग रिग पूरी तरह से नष्ट हो गया है। फुलमर बाज को रोज के रिसर्च को देखता हुआ पाता है और मदद की पेशकश करने की कोशिश करता है, लेकिन बाज मना कर देता है क्योंकि लाइट को उसकी जरूरत है। रोज भी आती है और देखती है कि बाज ने अपना खून का नमूना ले लिया है, इसलिए जब वह उससे सहयोग मांगती है तो वह भाग जाता है। जब मैग्नस को पता चला कि क्या हुआ है तो वह कैट को उन सभी लोगों की जांच करने के लिए भेजता है जिन्हें चोटें लगी हैं क्योंकि वे अब परीक्षण नहीं कर सकते। फुलमेर को आइसोलेटेड करने के बाद मैग्नस एक और बैठक बुलाता है। अब कोहरा और राख चली गई है, वह चाहता है कि आधी टीम रिग को अच्छी तरह से डिसइंफेक्ट करे और दूसरे आधे बाज को ढूंढे। रोज जांच जारी रखती है और पाती है कि पृथ्वी की परतों में जीवाश्म बनने से पहले स्पॉस को देखा गया है, जिन्हें डायनासोर के साथ मर जाना चाहिए था, लेकिन इतनी गहरी ड्रिलिंग ने एक सोते हुए नेस्ट को जगा दिया है। बाहर बाज अपने रक्त के नमूने को समुद्र में फेंक देता है। उसका शरीर अब पूरी तरह से ठीक हो चुका है और वह परीक्षण के तौर पर पानी की टंकियों को छूता है, उन्हें तुरंत स्पॉस से भर देता है। जेम्स की आवाज सुनकर वह छिप जाता है, लेकिन जब जेम्स स्पॉज वाटर को देखता है और मदद के लिए पुकारता है तो बाज को उसे चुप कराना पड़ता है। लाज और डेनलिन कमरे में आते हैं और जेम्स को फर्श पर घायल पाते हैं। लाज ने देखा कि स्पॉज वाटर ने पौधों को उगाना शुरू कर दिया है। मशीनरी रूम में हैदर, ईस्टर और मर्च को भी तेल पर उगने वाले पौधे मिलते हैं। अचानक रिग फिर से हिलने लगती है और डनलिन को पता चलता है कि जेम्स से खून बह रहा है। जब वह अपना हाथ खोलता है तो वह देखता है उसका एक दांत टूट गया है, जिसका अर्थ है कि वह इन्फेक्टेड है। डरा हुआ जेम्स डनलिन को मारता है और भाग जाता है। रिग फिर से पावर खोना शुरू कर देता है, इसलिए मैग्नस उसे ठीक करने के लिए फुलमर को isolation से बाहर निकलता है। हैदर बाज को देखती है और मडपिट में उसका पीछा करती है, जहां बाज हर जगह पौधे उगा रहा है। बाज बताता है कि एक लाखों साल पुरानी मेमोरी ने उसे बताया है कि उन्हें इस जगह की रक्षा करने की जरूरत है क्योंकि इस पर हमला हो रहा है। अगर यह मर गया तो सभी इसके साथ मर जाएंगे। अचानक जेम्स भी आ जाता है क्योंकि वह बाज के कॉज में शामिल हो गया है। बाकी टीम को हैदर के जाने का एहसास होता है और लाज उसे बचाने के लिए आता है। इससे पहले कि हैदर को और जवाब मिले, बाज और जेम्स भाग जाते हैं। फुलमर बिजली रिस्टोर कर देता है और टीम को पता चलता है कि प्रोडक्शन मॉड्यूल पर फ्लेयर बंद हो गया है। उन्हें इसे विस्फोट से रोकने के लिए इलेक्ट्रिसिटी सिस्टम से डिस्कनेक्ट करने की आवश्यकता है, लेकिन मॉड्यूल कंट्रोल्स मडपिट में है जहां वे स्पॉट से इन्फेक्ट हो सकते हैं। उनका एकमात्र विकल्प मैनुअल रूप से फ्लेयर को जलाना था और फुलमर ये जोखिम लेने के लिए रेडी होता है। फुलमर को मॉड्यूल के करीब लाने के लिए ईस्टर क्रेन को कंट्रोल करता है, लेकिन ये छोटा पड़ता है, इसलिए फुलमर अपने हॉर्नेस को खोल देता है और एक उचित शॉट के लिए जितना संभव हो उतना करीब आता है। फ्लेयर फिर से सफलतापूर्वक चालू हो गया है, लेकिन फुलमर आग की चपेट में आ गया और उसकी देखभाल के लिए उसे इन्फर्मरी ले जाना पड़ा। मडपिट में बास को फिर से विजन्स आता है और वह इस डिसाइड करता है कि हमले को रोकने के लिए उसे रिग के सिस्टम को बंद करने की आवश्यकता है। जेम्स वाल्व को बंद करने की कोशिश करता है, लेकिन पाइप अभी भी दबाव में है और वे फट सकते हैं, इसलिए वे सोर्स से सिस्टम एक्सेस तक जाते हैं।
बाद में रोज से मुलाकात के बाद फुलमर कहता है कि वह ठीक महसूस करता है और कपड़े पहनता है क्योंकि वह मदद करना चाहता है। वह रोज और हैदर के रिसर्च पर एक साथ काम करना शुरू करते हैं और फुलमर अनजाने में एक पेड़ पर कुछ सर्कल बनाता है जैसे बाज बनाया करता था। अचानक मैग्नस उन सभी को कंट्रोल रूम में बुलाता है, जहां उसे पता चलता है कि दबाव बहुत हाई है क्योंकि बाज वेल से सेफ्टी को बाईपास करने की कोशिश कर रहा है। फुलमर रिमोट से नियंत्रण नहीं ले सकता, इसलिए उन्हें बुल्सआई आरओवी का इस्तेमाल करना होगा। ईस्टर आरओवी को गाइड करता है और पानी के नीचे की इमेजेस दिखाता है कि भूकंपों ने भूमि पर सर्कल्स की एक श्रृंखला बनाई है जो फुलमर के चित्रों की याद दिलाती है। आरओवी सावधानी से वेल तक पहुंचती है और इसे बंद कर देती है, जिससे बास क्रोधित हो जाता है क्योंकि उसकी योजना विफल हो गई है। वह सिस्टम को सीधे सीपीयू से एक्सेस करने की कोशिश करता है, लेकिन उस पर अलार्म लगा होता है, इसलिए उन्हें इसे डिसार्म करने के लिए फुलमर की जरूरत होती है। अचानक ईस्टर के फोन पर मैसेज आता है और क्रूज को पता चलता है कि कम्युनिकेशंस वापस आ गया है। मैग्नस कोस्ट गार्ड से संपर्क करने की कोशिश करता है और फुलमर उन सर्कल्स के पीछे का अर्थ खोजता है। रोज कंपनी के सिस्टम में हीदर के मिले कुछ कंटेनरों की खोज करती है और किसी को भी इसके बारे में पता नहीं था, केवल सिरीन नामक एक प्रोजेक्ट की खोज करने के लिए जिसे वह एक्सेस नहीं कर सकती थी। उससे फुलमर के चित्र भी दिखते हैं। कैट ने अपनी पत्नी को फोन किया, जो बताती है कि क्रू मेंबर्स की फैमिली ठीक है और कहा कि उन्हें इलेक्ट्रिकल प्रॉब्लम्स भी हो रही है। भी शहर में कोहरा आ जाता है और अब जमीन पर रहने वाले लोग के पास पावर नहीं है। इंटरनेट सिग्नल चला जाता है और गार्ड को मदद के लिए मैग्नस के संदेश नहीं मिलते हैं। फुलमर के शरीर से जुड़ने के लिए बाज अपनी स्पॉट शक्तियों का उपयोग करता है, जो अधिक तेजी से ठीक होना शुरू कर देता है। फुलमर को भी अपने सिर में बाज की आवाज सुनाई देने लगती है, इसलिए वह अपने घावों को देखने के लिए बाथरूम की ओर भागता है। रोज देखती है कि वह गायब है तो वो उसे देखने जाती है। एक पल के लिए वह आईने में बाज को देखता है, जिससे वह चौंक जाता है। वह रोज के सामने सब कुछ कबूल कर लेता है। घंटों बाद रोज फिर से फुलमार को देखने जाती है, लेकिन उसे केवल एक नोट मिलता है के लिए जिसे उसने पीछे छोड़ दिया था। रोज उसके पीछे जाती है और कैट उसके साथ जुड़ जाती है। साथ में वे फुलमर को मडपिट में जाते हुए पाते हैं। दोनों भी पिट में प्रवेश करती हैं और स्पॉस कैट के पास जाते हैं, लेकिन हमला नहीं करते। इसके बजाय वे उसके पेट को घेरे रहते हैं क्योंकि वे बच्चे के बारे में उत्सुक हैं। रोज कैट को कुछ होने से पहले बाहर खींच लेती है और वे क्रू को एक्सिसिटेड होते हुए पाते हैं क्योंकि रिग के पास रोशनी आ रही है। ये नेबरिंग रिग से आने वाला जहाज है। क्रू बचे लोगों को रिसीव करता है और रोज कोक से मिलती है, जो कंपनी के रिसर्च डिवीजन के लिए काम करता है और वो तुरंत कंट्रोल रूम में ले जाने की मांग करता है। कैट ये सुनिश्चित करने के लिए सबकी जांच करती है कि कहीं कोई घायल तो नहीं है और ईस्टर अपने पुराने प्रेमी हरीश को उनके बीच देखकर हैरान हो जाता है। कोक बताते हैं कि दबाव की विफलता के बाद उनकी रिग फट गई और उन्हें लगता है कि उन्हें प्रोडक्शन मॉड्यूल के एक्सेस को प्रायोरिटी देने की जरूरत है। रोज जानना चाहती है कि कोक को रिग में क्यों भेजा गया था, लेकिन उसने बताने से इनकार कर दिया। इन्फर्मरी में हरीश ईस्टर को एक अलग कहानी बताता है कि जब कोक रिग पर पहुंचा तो उसने कुछ लोगों को घर भेज दिया और बाकी लोगों को कुछ नए उपकरण इंस्टॉल करने में उसकी मदद करने के लिए रोक लिया। वेल से तेल नहीं निकाल रहे थे, बल्कि वे कुछ नीचे भेज रहे थे। फिर कोहरा आ गया और लोग गायब होने लगे, लेकिन कोक शांत रहा जैसे उसने पहले भी ऐसा किया हो। वह उपकरण परीक्षण करता रहा और दबाव की चेतावनियों को तब तक अनदेखा करता रहा जब तक कि रिग में विस्फोट नहीं हो गया। हीदर क्रू फाइलों के साथ जीवित बचे लोगों की सूची को क्रॉस चेक करने के लिए सिस्टम में प्रवेश करती है, लेकिन उसे कोक का नाम नहीं मिल पाता है। वह इस बारे में ईस्टर और हरीश को बताती है और हरीश बताता है कि कोक एक टेम्पररी अकाउंट के साथ सिस्टम एक्सेस कर रहा था। इससे पहले कि वे रिग छोड़ते, उसने परीक्षण से संबंधित सभी चीजों को मिटा दिया। हीथर सिस्टम की जांच करती है और हरीश क्रू सूची पर एक अजीब नाम की ओर इशारा करता है जो पहले नहीं था।
उन्हें कुछ ऐसे ईमेल भी मिले जिसमें लिखा था कि जीव पहले ही फैल चुका है, जिसका मतलब है कोक को हमेशा से ये सब पता था और कंपनी ने उसे जानबूझकर भेजा था। कैट रोज को देखती है और सोचती है कि वह जिन सर्कल्स का अध्ययन कर रही है वे एक पेड़ की तरह दिखती हैं, जिससे रोज को एहसास होता है कि स्पॉट समय का ट्रैक कैसे रखते हैं। रिंग्स के बीच का अंतर पांच प्रमुख मास एक्सटिंक्शन होने की घटनाओं को दिखता है, जिसका अर्थ है कि अंतिम रिंग वर्तमान है और उन्हें नष्ट करने के लिए जल्दी से बंद हो रहा है। कोक बताता है कि उनके रिग में क्या हुआ, विस्फोट इन्फेक्टेड लोगों द्वारा कुएं को उड़ाने के लिए खोलने के कारण हुआ था। वह प्रोडक्शन मॉड्यूल के लिए एक टीम भेजना चाहता है, लेकिन मैग्नस ने उस जोखिम को लेने से इनकार कर दिया और रोज अनुमान लगाती है सभी कंटेनरों का और परीक्षण सीक्रेट प्रोजेक्ट साइंस से संबंध है। फुलमर अंत में बाज और जेम्स के साथ जुड़ जाता है, लेकिन वह नोटिस करता है कि उसका माइंड उसके दोस्तों से ज्यादा क्लियर है। बाज बताता है कि वह अभी तक काफी लंबे समय से स्पॉस के संपर्क में नहीं आए हैं, लेकिन वे जल्द ही संभाल लेंगे। अगर फुलमर सिस्टम से निपटने के लिए तैयार है तो फुलमर काम करना शुरू कर देता है, लेकिन अलार्म को बंद करने में थोड़ा समय लगेगा। डेनलिन, लाज और मर्च ने कोक को एक प्राइवेट मीटिंग के लिए बुलाया क्योंकि वे मैग्नस के बुरे फैसलों से परेशान हैं और कोक के विचारों को सुनना चाहते हैं। कोक बताता है कि वे बाज को रोक सकते हैं गुप्त कंटेनरों से कार्बन डाइऑक्साइड का उपयोग करके। ये केवल मडपिट में प्रवेश करने और कार्बन डाइऑक्साइड को वेंटिलेशन सिस्टम से जोड़ने की बात है। तीनों कंटेनरों से कनस्तरों को प्राप्त करते हैं और डनलिन को संदेह होता है क्योंकि लेबल कहता है कि कार्बन डाइऑक्साइड के साथ कुछ और भी मिक्स है। वे कनस्तरों को मडपिट में ले जाते हैं और उन्हें वेंटिलेशन शाफ्ट से जोड़ते हैं, खुद को मास्क से बचाते हैं। बाज जेम्स और फुलमर को यह जांचने के लिए भेजता है कि क्या हो रहा है और जेम्स तीनों के पास पहुंचता है। अचानक जेम्स अपने मुंह से खून फेंकता है। तभी उनको एहसास होता है कि कार्बन डाइऑक्साइड जेम्स और पौधों को मार रही है क्योंकि यह कोक की योजना थी। लाज और मर्च भाग जाते हैं, लेकिन डिनलिन उनके साथ तब तक नहीं जाता जब तक उसे यकीन न हो जाता कि जेम्स को बचाया नहीं जा सकता। फुलमर वेंटिलेशन को बंद करने की कोशिश करता है, लेकिन वह और बाज दोनों बेहोश हो जाते हैं। कंट्रोल रूम में कैट देखती है कि कोक मडपिट के सारे दरवाजे बंद कर देता है, लाज और मर्च के भागने के बाद, जिससे डेनलिन अंदर फंस जाता है। डेनलिन के मास्क में ऑक्सीजन खत्म हो जाती है और वह भी मर जाता है। हैदर और हरीश रोज और मैग्नस को कोक के बारे में बताते हैं और उसका सामना करने के लिए जाते हैं, लेकिन कोक कहता है कि यह बस एक survival एक्शन था। मैग्नस दरवाजा खोलता है, लेकिन वह वेंटिलेशन पिट तक नहीं पहुंच पाता है, इसलिए रोज नीचे जाती है और लाश से मडपिट में प्रवेश करने के लिए एक मास्क लेती है। वह मैनुअल रूप से वेंटिलेशन को बंद कर देती है और फिर फुलमर को देखती है, जो मास्क शेयर करने पर भी नहीं उठता। हालांकि जब वह गलती से पौधों को छू लेती है तो स्पॉस प्रतिक्रिया करते हैं और फुलमर को वापस होश में लाते हैं। वे एक साथ पिट से बाहर निकलते हैं, बाज भी जाग जाता है और आखिरी रिंग पानी के नीचे बंद हो जाती है। असली कहानी सुनने के लिए मैग्नस हरीश से मिलता है। कोक ने परीक्षण को सीमा तक धकेल दिया क्योंकि वह स्पॉस को नष्ट करना चाहता था। जीवित रहने के लिए रिग को खोना कोलैटरल डैमेज था। वेसल उन्हें बचाने के लिए आया था, लेकिन वह दुर्घटनाग्रस्त हो गया, इसलिए उन्होंने सिस्टम से सब मिटा दिया और एक छोटी लाइफबोट पर सवार हो गए, जिसका अर्थ है कि उन्होंने लोगों को मरने के लिए पीछे छोड़ दिया। बाद में मैग्नस कोक से पूछताछ करता है, जो बताता है कि यह सब कंपनी की पॉलिसी है। वे अपने कीमती तेल के भंडार को खोना नहीं चाहते, वे बस बिना किसी रुकावट के ड्रिलिंग करते रहना चाहते हैं। इस प्रकार कोक को स्पॉस को नष्ट करने के लिए भेजा गया था। अगर उन्होंने इसे अभी नहीं रोका तो ये पूरी दुनिया में फैल जाएगा। जीवित रहने के लिए उन्हें हर संक्रमित व्यक्ति को मारने की जरूरत है। मैग्नस रोज के साथ उनके विकल्पों पर चर्चा करता है, जो सोचती है कि संक्रमित लोगों को मारने से कुछ नहीं होगा, इसलिए वह एक विकल्प खोजने के लिए फुलमर के साथ काम करेगी।
शायद फुलमर बाज की तरह स्पॉस के साथ कम्युनिकेट कर सकता है और समझा सकता है कि वे एक दूसरे पर हमला करने के बजाय सहयोग कर सकते हैं। पिट में बाज को होश आता है कि स्पॉज उसे बाहर कर रहा है और एक और भूकंप रिग को हिलता है। फुलमर बाज से जुड़ने के लिए एक छोटे से पौधे का उपयोग करता है और देखता है कि स्पॉस समुद्र को साफ करने के लिए अगली ग्रेट स्लाइड को ट्रिगर करने की कोशिश कर रहे हैं। रोज बताती है कि स्पॉस का एक जीवित नेटवर्क पूरी दुनिया में समुद्र तल पर फैला हुआ है, इसलिए यहाँ पर हमला करने से उसे मुश्किल से नुकसान होगा। वह सोचती है कि उन्हें बाज से बात करनी चाहिए और उसके बॉन्ड के माध्यम से स्पॉस को रोकना चाहिए। मैग्नस बल्कि इसे रोकने के लिए कोक के साथ मिलकर काम करेगा, लेकिन अन्य रोज की थियरी का समर्थन करते हैं और मैग्नस उन्हें प्रयास करने की अनुमति देता है। मैग्नस, रोज और फुलमर पिट में प्रवेश करते हैं, जहां मैग्नस को अपने मृत बेटे के दर्शन होते हैं। वे बाज को स्पॉस के बादल में ये कहते हुए पाते हैं कि अब बहुत देर हो चुकी है और वह विफल हो गया है। कोक हरीश की तलाश करता है, समझाता है कि पहले से ही हेलीकॉप्टर आ रहे हैं और वह हरीश और उसके दोस्त को साथ ले जाएगा यदि वह उसे अपना मिशन पूरा करने में मदद करता है। हरीश को सस्पेक्ट है कि कोक सभी चीजों को कवर करने के लिए रिग में विस्फोट करना चाहता है, तो वह सीक्रेटली माइक्रोफोन को एक्टिवेट करता है कोक को सब कुछ स्वीकार करने से पहले। भूकंप के झटके तेज होने लगते हैं और पूरी इमारत टूटने लगती है। कोक ने हरीश को रास्ते से हटाने और विस्फोट की उल्टी गिनती शुरू करने के लिए मारा। यही वह क्षण था जब हेलीकॉप्टर अंत में उनसे संपर्क बनता है। कोक अकेले बचने के लिए हेलीडेक की ओर भागता है और कैट और हीदर उसका पीछा करते हैं, जबकि ईस्टर हरीश को विस्फोट को रोकने में मदद करता है। हेलीडेक में लास कोक से बदला लेने के इरादे से उसकी प्रतीक्षा कर रहा है, लेकिन लड़कियां उसे रोकने के लिए समय पर पहुंचती हैं। हरीश ने यह घोषणा की उसने विस्फोट को रोक दिया है, इसलिए अब सभी इवैक्यूएट के लिए तैयार है और क्रू में शामिल होने से पहले लास कोक को मुक्का मारता है। पिट में रोज ने देखा कि स्पॉज अलग तरह से व्यवहार कर रहे हैं, इसलिए वह उसे छूती है। वह स्पॉज के साथ कम्युनिकेट कर पाती है, लेकिन इससे पहले कि वह मानवता के साथ सहयोग करने के लिए कह पाती, रिग अभी तक के सबसे खराब भूकंप से प्रभावित होता है और लोग उसे बाहर खींच लेते हैं। बास स्पॉस को यह साबित करने के लिए पीछे रहने का फैसला करता है कि मनुष्य भी हेल्प करने में सक्षम है। मैग्नस, रोज और फुलमर आखिरी हेलीकॉप्टर को पकड़ते हैं और सुनामी के रिग से टकराने से ठीक पहले उड़ जाते हैं। उसी समय बास स्पॉस के साथ एक हो जाता है। कैट नोटिस करती है कि सुनामी समुद्र तट पर आ जाएगी और वह नागरिकों को चेतावनी देना चाहती है, लेकिन पायलट उसे दूर धकेल देते हैं क्योंकि कोक बताते हैं कि वे घर नहीं जा रहे हैं। उस समय सुनामी शहर से टकराती है और कैट की पत्नी को मार देती है। इस तरह के और वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब करना न भूलें और नोटिफिकेशन ऑन करें। Thanks for watching.